AstroKamal के सभी प्रिय दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन है आपके अपने इस चैनल AstroKamal में। आज हम चर्चा करेंगे नींबू से संबंधित जो टोटके होते हैं उन पर। मित्रों, क्या होता है कि भारतीय तंत्र शास्त्र में आम जनमानस को सुखी रखने के लिए, आम जनमानस की सुख सुविधाओं में जो बाधाएं पैदा हो रही है उनके निराकरण के लिए बहुत सारे सूत्र उन्होंने दिए हैं। ये सूत्र तंत्र के नाम से विख्यात है। ये सूत्र, इन सूत्रों में, इस तंत्र में बहुत सारी चीज़ों का प्रयोग होता है। जैसे नींबू का प्रयोग होता है, बहुत सारी सब्जियों का भी प्रयोग होता है, बहुत सारे फलों का भी प्रयोग होता है, फूलों का भी होता है, इत्र का भी होता है और बहुत सारे ऐसे मटेरियल हैं जिनका इनमें प्रयोग होता है। तो आज हम उन प्रयोगों में चर्चा करेंगे खास नींबू पर। नींबू एक ऐसा फल है जो जिसमें नकारात्मक एनर्जी को अवशोषित करने की सर्वाधिक क्षमता होती है। बहुत अधिक मात्रा में ये नकारात्मक एनर्जी को अवशोषित कर लेता है। इसके साथ साथ नींबू जो है उसके कुछ ऐसे प्रयोग भी हैं जिनसे आप अपनी बाधाएं भी दूर कर सकते हो। तो वो क्या है उन पर आज हम चर्चा करेंगे। पहले तो नींबू से संबंधित कोई भी टोटका हो उस पर अपन बात करेंगे तो उस पर कुछ सावधानी है जिनका अपने को ख्याल रखना चाहिए। जैसे नींबू से संबंधित कोई भी टोटका यदि आप किसी चौराहे पर करके आओ या किसी सड़क पे करके आओ या निर्जन स्थान में कहीं भी करके आओ या नींबू फेंक के आओ या नींबू छोड़ के आओ, तो मुड़ के आपको कभी गलती से भी वापस नहीं देखना चाहिए, क्योंकि अगर आपने मुड़ के देखा है तो वो जो एनर्जी आप वहां छोड़ के आए हैं वो सीधा आपके आज्ञा चक्र से टकराकर आप पर अटैक कर देती है, आपके भीतर प्रवेश कर जाती है और आपको वो सब बीमारियां भोगनी पड़ सकती है जिनके लिए आप नींबू को चौराहे पर छोड़ने गए थे। दूसरी बात यह है कि नींबू से संबंधित कोई भी टोटका यदि आपको करना हो, यदि जिंदगी में ऐसा कोई काम पड़े कि नींबू से संबंधित कोई टोटका करना हो, तो उसमें ख्याल रखें दागी नींबू, काला नींबू, सड़ा हुआ नींबू ऐसा नहीं लेना चाहिए। अपने को नींबू कागजी नींबू लेना चाहिए, एकदम पीला नींबू लेना। यदि नींबू से संबंधित आपको कोई टोटका कभी करना हो और आप नींबू लेकर के गए हो और जहां आपको टोटका करना हो, जैसे मान लो किसी सड़क पे करना है, जैसे मान लो किसी चौराहे पे करना है, वहां अगर पहले से नींबू मिर्ची पड़ा हुआ हो तो आप उस स्थान का त्याग कर दें, उससे आगे जा कर के फिर अपना टोटका करें, वहाँ टोटका नहीं करें, क्योंकि वहाँ टोटका करने से फिर भारी नुकसान के जो है अवसर प्राप्त हो जाते हैं। तो इससे इससे बचने के लिए अपने को ये सावधानी रखनी चाहिए कि नींबू का टोटका आपको वहीं करना है जहाँ पर पहले से नींबू पड़ा नहीं हो। ठीक है। अब नींबू से संबंधित कुछ ऐसी बातें मैं बताता हूँ जो आम जिंदगी में आपकी बाधाओं का निराकरण करने के लिए बहुत काम आएगी। तो उसमें से पहली बात तो ये है कि यदि अचानक से, जैसे यदि कोई घर में बीमार हो, नज़र दोष का शिकार हो गया हो, नज़र दोष का शिकार हो गया हो, तो उसमें नींबू बहुत काम की चीज़ है। तो उसमें आपको करना क्या है, उसमें आपको एक नींबू लेना, एक नींबू लेकर के जिस आदमी पर नज़र हो उस आदमी पर से वो नींबू उसार करके और उस नींबू के चार टुकड़े करके किसी चौराहे पर जा करके उस नींबू को चारों तरफ, चारों दिशाओं में फेंक देना। ठीक है। यदि आपका व्यापार किसी भी कारण से, किसी भी कारण से आपका व्यापार परेशानी में आ गया हो, व्यापार ढंग से नहीं चल रहा हो, दुकान में मंदी आई हुई हो, बहुत ग्राहक नहीं आ रहे हों और ऐसा लग रहा हो कि जैसे दुकान बंद करनी पड़ सकती है, तो हो सकता है कि आपकी दुकान नकारात्मक ऊर्जा के शिकार हो। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, उसके लिए आपको एक कागजी नींबू लेना पड़ता है। कागजी नींबू का मतलब एक बढ़िया नींबू लेना पड़ता है, बड़ा नींबू और एकदम पीला जर्द नींबू, ठीक है। ऐसा नींबू लेकर के उस नींबू को आपको अपने दुकान के चारों कोनों में छुआ देना है। छुआ देने के बाद में आपको क्या करना है, उस नींबू को लेकर जाना है चौराहे पर, और जैसे पहले उपाय में किया था सेम वैसे ही उपाय वैसे ही इसमें करना है। नींबू को चौराहे पर ले जा करके काट के चारों दिशाओं में उसको एक एक टुकड़े को फेंक देना है। इससे आपके दुकान पर जो भी नकारात्मक एनर्जी होगी, जो भी नेगेटिव ऊर्जा होगी, वो सब शांत होगी और धीरे धीरे आपकी दुकान बढ़िया चलने लगेगी। एक बार में यदि इसका आपको जैसे परिणाम अच्छा जैसे नहीं मिले तो आपको इसको ना दो तीन बार भी कर लेना चाहिए। ये उपाय शनिवार के दिन या फिर मंगलवार के दिन किया जाता है। तीसरा, तीसरी बात मैं ये बताना चाहता हूँ कि नींबू का पौधा आप यदि अपने घर में लगाते हैं, नींबू का पौधा या तो ईशान दिशा में लगाना चाहिए या फिर नेतृत्व दिशा में लगाना चाहिए। दोनों दिशाओं में किसी भी दिशा में आप यदि नींबू का पौधा अपने घर में लगाते हैं तो नींबू का पौधा आपके घर की वास्तुशास्त्र से संबंधित जो दोष होता है उनको भी दूर करता है और आपके घर की नकारात्मक एनर्जी को भी नींबू का ऊर्जा पौधा अपने आप में अवशोषित कर लेता है। उससे आपका स्वास्थ्य भी बना रहता है और खाने को एक अच्छा फल भी आपके घर में उपलब्ध रहता है और वास्तु संबंधी दोषों से भी आपको मुक्ति मिलती है। अब नींबू से संबंधित जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसे आप सावधानी से सुनें और उसका पूरा ख्याल रखें। मतलब यह है कि आप सड़क पर कहीं भी जा रहे हैं, कहीं भी जा रहे हैं तो बीच में कोई चौराहा भी आता है, तो आपको ख्याल रखना है कि सुई लगा हुआ नींबू यदि चौराहे पर हो तो आपको उससे हर हाल में बच के निकलना है। मित्रों, क्या होता है कि यदि कोई आदमी बहुत अधिक बीमार होता है तो तांत्रिक लोग क्या करते हैं, नींबू में सुई गाड़ करके शनिवार के दिन उस आदमी के ऊपर से उसार करके उस नींबू को और बीच चौराहे पर कुछ तांत्रिक क्रियाएं करके उसको रख देते हैं। उस नींबू को जो कोई भी उल्लंघन करके जाता है या छू के जाता है तो उस बीमार की सारी बीमारी छूने वाले को लग जाती है। तो इसलिए अपने को क्या करना है, अपने को इस बात का पूरा ख्याल रखना है कि ऐसा कहीं भी नींबू आपको दिखाई दे तो उससे आपको पूरी सावधानी की आवश्यकता है, उससे दूरी बनाकर निकलें और सावधान रहें। दूसरी बात, अगली बात मैं आपको ये बताने जा रहा हूं कि आपके घर में कोई बीमार हो, अचानक से बीमार पड़ गया हो और ऐसा लगता हो कि डॉक्टर से बीमारी ठीक नहीं हो रही है, तो आपको क्या करना है, आपको एक बढ़िया नींबू लेना है। बढ़िया नींबू लेकर के उस पर 307 लिखना है। कितना? 307, 307 लिखना है। 307 लिखने के बाद में वो नींबू उस बीमार के ऊपर से आप 7 बार एंटी क्लॉकवाइज यानी उल्टी घड़ी की विपरीत दिशा में आप सर से लेकर के पैर तक उसार लीजिए। उसारने के बाद में क्या करना है, आपको आना है घर के बाहर। घर के बाहर आके उस नींबू के चार टुकड़े करने हैं, लेकिन इस तरह से करने हैं, किस तरह से करने हैं कि नींबू ऊपर से तो कट जाए लेकिन नीचे से जुड़ा हुआ रहे। चार टुकड़े करने हैं, उसके चाकू चला दीजिए एक बार बीच में, एक बार दूसरी तरफ। तो इस तरह से दो तरफ आप चाकू चला देंगे तो नींबू के चार टुकड़े हो जाएंगे। अब टुकड़े वो दिखेंगे भी और नीचे से भी जुड़े हुए रहने चाहिए, क्योंकि चाकू को पूरा नहीं चलाना, पूरा काटना नहीं है। अब इस नींबू को शनिवार का दिन हो और आप किसी निर्जन स्थान में जाकर के इस नींबू को फेंक दीजिए। आपको 24 घंटे के भीतर भीतर उस बीमार व्यक्ति में स्वास्थ्य का अनुभव होने लगेगा। आपको ये महसूस होने लगेगा कि जो जिस बीमार के लिए आपने क्रिया की थी वो ठीक होने लगा। अब मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि यदि आपको बेरोजगारी बहुत परेशान करती है और किसी कारण से बड़ी मेहनत करने के बाद भी आपका कोई काम बन नहीं रहा है, आप जैसे इंटरव्यू में जा रहे हैं या आपका कोई काम चल ही नहीं रहा है, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको एक बढ़िया नींबू लेना चाहिए। बढ़िया नींबू लेकर के और चार लौंग लेना चाहिए अपने साथ में, चार लौंग और एक बढ़िया नींबू, ये लेकर के आपके घर के आसपास या जहां आप रहते हैं वहां आसपास कोई हनुमान जी का मंदिर हो वहां पर आप जाइए। हनुमान जी का मंदिर हो वहां पर आप जाकर के क्या करेंगे, हनुमान जी की जो प्रतिमा है, जो मूर्ति है, उनके सामने आप बैठ जाइए। बैठ करके चारों लौंग उस नींबू में आप गाड़ दीजिए। नींबू में लौंग गाड़, नींबू में लौंग गाड़ कर आपको क्या करना है, हनुमान जी के सामने बैठे बैठे ही आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है। हनुमान चालीसा का पाठ करने के बाद में रोजगार में सफलता की हनुमान जी से आपको प्रार्थना करनी है। इस प्रकार प्रार्थना करके वो नींबू आप अपनी जेब में अपने साथ लेकर के, यदि आप इंटरव्यू पर जा रहे हैं तो इंटरव्यू पर चले जाइए, यदि आप दुकान में आ रहे हैं तो दुकान में आ जाइए। सात दिन के बाद में इस नींबू को बदल देना पड़ता है। यदि आप, आपका कोई दुकान हो, कारखाना हो, कार्यालय हो जो नहीं चल रहा हो, बंद पड़ा हो बिल्कुल, तो सात दिन के बाद में इस नींबू को इसी तरह से आप बदलते रहिए। यदि आप इसी तरह से बदलते रहेंगे तो आपकी मेहनत के बाद भी जो आपको सफलता नहीं मिलती है उसमें आपको अचानक से सफलता मिलने लगेगी और आपका जीवन सुलभ हो जाएगा। तो मित्रों, कैसा लगा ये वीडियो आपको? लाइक करना मत भूलिएगा। आपके लाइक करने से हमें हौसला मिलता है और अच्छा काम करने की प्रेरणा मिलती है। तो इसके साथ ही जय श्री कृष्ण मित्रों।